कभी सुखदेव ने किया खिलाफत तो कभी भगत ने किया बगावत। मत पूछो इस पाठ में क्या क्या लिखा है, अगर एक शब्द में बयां करूं तो हमारे देश की सियासत ek lekh aur ekpatra से जुड़ा है। तो आज जो हम लोग चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, इस चैप्टर का नाम ही है ek lekh aur ekpatra। यानी कि इस चैप्टर में आप लोग को दो चीज़ें पढ़नी है, एक लेख पढ़ना है यानी कि ए से निबंध, और उसके बाद से एक पत्र भी पढ़नी है यानी कि लेटर, चिट्ठी भी पढ़नी है, जिसको Bhagat singh ने लिखा था सुखदेव के नाम। यानी कि इस चैप्टर के राइटर कौन है, याद रखिएगा, Bhagat singh, लेखक Bhagat singh। यानी कि Bhagat singh जब सुखदेव के लिए चिट्ठी लिखे थे ना, उसी चिट्ठी को एकदम हूबहू उठाकर आप लोग के बुक में प्रिंट कर दिया गया है। और उसी चिट्ठी को पढ़ना है कि आखिर उस चिट्ठी में Bhagat singh जो है ना सुखदेव से क्या-क्या बातें की हैं, क्या-क्या बातें बताने की कोशिश की हैं और क्या-क्या समझाने की कोशिश की है। तो आप लोग उस चिट्ठी को पढ़ना है जो कि Bhagat singh सुखदेव के नाम लिखे थे। और उसके बाद से ये जो लेख है, निबंध, ये Bhagat singh लिखे थे विद्यार्थियों के लिए, विद्यार्थियों के लिए। और उस लेख का क्या नाम है, विद्यार्थी और राजनीति, यानी कि विद्यार्थी और राजनीति से रिलेटेड बात की है Bhagat singh इस निबंध यानी कि लेख में। ठीक है, तो दोनों लेख और पत्र को पढ़कर बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोग इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। और जैसे ही चैप्टर कंप्लीट होगा, मैं आप लोग को Bhagat singh ke bare me जितना भी डिटेल्स दिया गया आप लोग के बुक में वो सारा बता दूंगी कि ये कहाँ पैदा हुए, इनकी मृत्यु कहाँ हुई, ये किस तरह राजनीति में आए, सारा चीज़ मैं आप लोग को Bhagat singh ke bare me बता दूंगी। ठीक, तो स्वागत है आप सभी का Gyapanacademy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और चलिए सबसे पहले हम लोग समझते हैं Bhagat singh का लिखा हुआ जो एक लेख है यानी कि निबंध, सबसे पहले इसको कि आखिर इस निबंध में ये विद्यार्थियों को क्या बताने की कोशिश किए हैं।
क्या आपको पता है कि इस चैनल पर लगभग सारे सब्जेक्ट की तैयारी कराई जा रही है, तो क्यों ना इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि वीडियो अपलोड होने के बाद सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे।
और ये लेख, ये जो निबंध है, Bhagat singh तब लिखे थे जब विद्यार्थियों और नौजवानों को राजनीति में भाग नहीं लेने दिया जा रहा था, यानी कि पॉलिटिक्स में हिस्सा नहीं लेने दिया जा रहा था, तब जो है ना Bhagat singh ये विद्यार्थियों के लिए लेख लिखे थे। ठीक, और इसके शुरुआत में, इस लेख के शुरुआत में ही बताए हैं, लिखे हैं Bhagat singh कि इस बात का बड़ा भारी शोर चारों तरफ सुनाई दे रहा है कि विद्यार्थियों और नौजवानों को राजनीति में हिस्सा नहीं लेना चाहिए, पॉलिटिक्स में भाग लेना ही नहीं चाहिए। और इसमें तो पंजाब सरकार की राय बिल्कुल ही नहीं आ रही है। मतलब पंजाब सरकार जो है ना वो स्कूल कॉलेज में स्टूडेंट को, विद्यार्थियों को एडमिशन देने से पहले सिग्नेचर करवा रहा है, हस्ताक्षर करवा रहा है कि वे राजनीति यानी कि पॉलिटिक्स में हिस्सा ना लें। जब वो सिग्नेचर कर लेंगे तभी स्कूल या फिर कॉलेज में क्या होगा, एडमिशन होगा। आगे हमारा दुर्भाग्य की बात ये है ना कि जो जनता द्वारा चुना गया मनोहर है शिक्षा मंत्री, जिसको जनता ने चुना है, वो शिक्षा मंत्री परिपत्र भेज रहा है और उस परिपत्र में लिखा है कि कोई भी पढ़ने या फिर पढ़ाने वाला कोई भी व्यक्ति वो राजनीति में हिस्सा नहीं लेगा।
सोचिए कितना दुर्भाग्य की बात है पूरे देश के लिए। ठीक है, जिस नौजवानों को, जिस विद्यार्थियों को आगे चलकर देश का बागडोर हाथ में लेना है, उसी विद्यार्थियों को, उसी नौजवानों को क्या किया जा रहा है, अक्ल का अंधा बनाया जा रहा है, उसी को राजनीति में भाग नहीं लेने दिया जा रहा है। ठीक है, देखिए आगे लिखा गया है, कुछ दिन हुए जब लाहौर में स्टूडेंट्स यूनियन या विद्यार्थी सभा की ओर से विद्यार्थी सप्ताह में सर अब्दुल कादर और प्रोफेसर ईश्वर चंद्र ने इस बात पर भी जोर दिया था। कुछ दिन हुए, यहाँ पर लेख में बता रहे हैं Bhagat singh कि कुछ दिन हुए जब लाहौर में स्टूडेंट्स यूनियन या फिर विद्यार्थी सभा की ओर से विद्यार्थी सप्ताह मनाया जा रहा था। उस विद्यार्थी सप्ताह में सर अब्दुल कादर भी आए थे और प्रोफेसर ईश्वर चंद्र भी आए थे, और ये दोनों भी इसी बात पर जोर दे रहे थे कि विद्यार्थियों को राजनीति में हिस्सा नहीं लेना चाहिए। लो भाई, आगे देखिए, पंजाब को राजनीति जीवन में सबसे पिछड़ा हुआ कहा जाता है। क्यों? Bhagat singh बोले हैं पंजाब को राजनीति जीवन में सबसे पिछड़ा हुआ कहा जाता है। क्यों? क्या इसका कारण ये है कि पंजाब के लोगों ने बलिदान कम दिए हैं? नहीं, इसका कारण साफ-साफ दिख रहा है कि पंजाब के शिक्षा विभाग के जितने भी अधिकारी लोग हैं वही बुद्धू हैं, वो शिक्षित नहीं हैं। अगर आज पंजाब की काउंसिल करवाई जाए तो उससे मालूम चलेगा कि वहाँ की शिक्षा जो है ना एकदम ही निकम्मी है, फिजूल है। वहाँ के लोग शिक्षित नहीं हैं, वहाँ के जितने भी विद्यार्थी या फिर जितने भी नौजवान हैं वो देश की बातों में हिस्सा लेते ही नहीं है, देश में क्या हो रहा है उनको मालूम ही नहीं रहता है। जब वहाँ के विद्यार्थी पढ़कर बाहर निकलते हैं ना तो ऐसी कच्ची कच्ची बातें करते हैं कि सुनकर अफसोस होता है। पढ़े लिखे विद्यार्थियों को पढ़े लिखे की तरह बात करना चाहिए, लेकिन वहाँ के विद्यार्थी जब पढ़ लिख कर बाहर निकलते हैं तो ऐसा बातें करते हैं, ऐसी कच्ची कच्ची बातें करते हैं कि सुनकर अफसोस होता है। तो मैं मानता हूँ कि विद्यार्थियों का मुख्य काम पढ़ाई करना है। ये कौन बोल रहे हैं? Bhagat singh बोल रहे हैं कि मैं मानता हूँ कि विद्यार्थियों का मुख्य काम पढ़ाई करना है, उनको पूरे ध्यान से पढ़ाई करना चाहिए, दिल लगाकर पढ़ाई करना चाहिए, लेकिन उनको देश की परिस्थितियों का भी ज्ञान रहना चाहिए कि उनके देश में क्या-क्या हो रहा है, कहाँ घपला, कहाँ घोटाला हो रहा है, कहाँ नियम और कानून तोड़ा जा रहा है। देश की परिस्थितियों का भी ज्ञान उस विद्यार्थी, उस नौजवान के पास रहना चाहिए। मैं मानता हूँ कि पढ़ाई करना चाहिए, पढ़ाई दिल से लगा कर करो, लेकिन देश की परिस्थितियों का भी ज्ञान रखो कि देश में क्या क्या हो रहा है, ठीक है। और देखिए आगे क्या लिखे हैं, एक दिन एक पुस्तक, एक दिन एक विद्यार्थी जो है ना एक पुस्तक appeal to the young Prince Kropotkin पढ़ रहा था। याद रखिएगा, Prince appeal to the young Prince Kro Prince Kropotkin, ठीक। Bhagat singh बोल रहे हैं कि एक दिन एक विद्यार्थी जो है ना एक पुस्तक, एक किताब पढ़ रहा था जिसका क्या नाम था, appeal to the young Prince Kropotkin. तो एक प्रोफेसर साहब आए और प्रोफेसर साहब आए और आकर कहने लगे, ये कैसी पुस्तक है, ये कैसा किताब है, मतलब किसी बंगाली का नाम लग रहा है, किसी बंगाली का नाम जान पड़ता है, ठीक है। ये बात सुनकर वो जो विद्यार्थी है वो बोला कि आप इसको नहीं जानते हैं, प्रिंस क्रोपोटकिन जो कि एक महान अर्थशास्त्री थे, ठीक है। और देखिए प्रिंस क्रोपोटकिन के बारे में जानना एक प्रोफेसर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, और वो प्रोफेसर साहब प्रिंस क्रोपोटकिन को जानते ही नहीं थे। वो तो बोल रहे हैं कि किसी बंगाली का नाम जान पड़ता है। ये बात सुनकर जो है ना वो जो विद्यार्थी है हंसने लगा कि बताइए प्रोफेसर साहब को इतना भी नहीं मालूम है, ठीक है। और फिर बोला वो विद्यार्थी कि ये एक रूसी सज्जन थे, और जैसे ही रूसी सज्जन का नाम सुना वो प्रोफेसर, वैसे ही टूट पड़ा वो विद्यार्थी पर, वो स्टूडेंट पर, डांटने लगा कि तुम रूसी सज्जन के बारे में पढ़ते हो, तुम बोल्शेविक हो, तुम पॉलिटिकल पुस्तकें पढ़ते हो, डांटने लगा। ऐसे विद्यार्थियों को प्रोफेसर साहब से क्या सीखने को मिल सकता है? देखिए आगे क्या बताए हैं, हिंदुस्तान को इस समय देश सेवकों की ज़रूरत है। हिंदुस्तान को इस समय ऐसे देश सेवकों की ज़रूरत है जो तन मन धन देश के लिए अर्पित कर दे, मतलब अपनी सारी उम्र पागलों की तरह देश पर निछावर कर दे। ऐसे देश सेवकों की ज़रूरत है। और क्या ऐसे लोग बूढ़े लोगों में मिलेंगे? हमें ऐसे लोग चाहिए जो कि दुनियादारी, परिवारवाद के जोल झंझटों में ना फंसे हो, जिनको कोई टेंशन ना हो, सिर्फ वो अपने देश के बारे में सोचे, अपने देश के लिए मतलब जान भी कुर्बान कर दे, अपनी सारी उम्र भी लगा दे। वैसे देश सेवकों की ज़रूरत है। और ऐसे देश सेवक सिर्फ नौजवान और विद्यार्थियों में ही मिल सकते हैं। और लगभग जो है ना देश को आज़ादी मिलने का कारण जो है ना विद्यार्थी और नौजवान ही है। नौजवान की वजह से कई देशों में क्या मिला है, आज़ादी मिली है, ठीक है। तो अभी जो है ना देश सेवकों की ज़रूरत है, तो उसमें जो है ना ज़्यादातर मुख्य भूमिका निभाएंगे हमारे नौजवान और विद्यार्थी। अभी एक बड़ी भारी क्रांति की ज़रूरत है जो कि नौजवान और विद्यार्थी मिलकर करेंगे, ठीक है। और देखिए आगे क्या बोले हैं कि क्या इंग्लैंड के सभी विद्यार्थियों का कॉलेज छोड़कर जर्मन, जर्मनी के खिलाफ लड़ने के लिए निकल पड़ना पॉलिटिक्स नहीं थी? यहाँ पर बोल रहे हैं Bhagat singh कि क्या इंग्लैंड के सभी विद्यार्थियों का कॉलेज छोड़कर जर्मनी के खिलाफ लड़ने के लिए निकल पड़ना, क्या ये पॉलिटिक्स नहीं थी? मतलब जितने भी इंग्लैंड के विद्यार्थी हैं ना स्टूडेंट, वो कॉलेज छोड़कर जर्मनी के खिलाफ लड़ने के लिए चले गए थे, तो क्या ये पॉलिटिक्स नहीं थी? तब ये महान उपदेश देने वाले कहाँ गए थे? जाकर इंग्लैंड के विद्यार्थियों को समझाते हैं कि तुम पॉलिटिक्स में भाग मत लो, ठीक है, तुम पढ़ाई पर ध्यान दो, तब ये कहाँ गए थे? अभी जो है भारत देश में विद्यार्थियों की ज़रूरत है, विद्यार्थियों को ये लोग उपदेश दे रहे हैं कि तुम लोग राजनीति में भाग ना लो, पॉलिटिक्स में भाग ना लो। उस वक्त इनको जाना चाहिए ना इंग्लैंड के विद्यार्थियों को समझाने के लिए, इंग्लैंड के विद्यार्थियों को जाकर समझाते कि तुम लोग पॉलिटिक्स में भाग ना लो, तब ये लोग कहाँ गए थे, ठीक है। और उसके बाद से बोल रहे हैं कि नौजवान 1919 के अत्याचार भूल नहीं सकते। 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, याद रखिएगा। तो नौजवान और जितने भी विद्यार्थी हैं वो उन्नीस उन्नीस सौ उन्नीस का अत्याचार भूल नहीं सकते, ठीक है। मैं जानता हूँ कि इस वक्त बड़ी भारी क्रांति की ज़रूरत है और ये सिर्फ नौजवान और विद्यार्थियों से ही पॉसिबल हो सकता है। तो इसीलिए मैं लास्ट में कहूँगा कि वे पढ़ें, ज़रूर पढ़ें, लेकिन हाँ, जब भी राजनीति में उतरना पड़े उतरे ये विद्यार्थी और अपने देश के लिए अपना तन मन धन सब कुछ अर्पित कर दें। वो पढ़ाई ज़रूर करे करे, लेकिन जब भी, भी देश को ज़रूरत हो विद्यार्थियों की, नौजवानों की, तो वो मैदान में कूद पड़े, राजनीति में कूद पड़े।
ठीक है, और लास्ट में यहीं पर होता है आप लोगों का ये एक लेख जो है ना कंप्लीट, यानी कि निबंध पढ़ लिए तो I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि Bhagat singh इस लेख में विद्यार्थियों को क्या बताने की कोशिश की है कि विद्यार्थी पढ़े, ज़रूर पढ़े, लेकिन हाँ उनको देश की परिस्थितियों का भी ज्ञान रहना चाहिए कि देश में क्या हो रहा है। ठीक, तो ये हो गया आप लोगों का एक लेख कंप्लीट। अब चलिए मैं आप लोग को समझाती हूँ ये जो पत्र लिखे हैं सुखदेव के लिए, तो इसमें सुखदेव को को क्या बताने की कोशिश की है और क्या क्या समझाए हैं और क्या क्या बातें की हैं। ठीक, तो पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए हम लोग समझते हैं Bhagat singh का लिखा हुआ पत्र जो कि वो सुखदेव के लिए लिखे थे। ठीक, इस पत्र में क्या क्या बातें किए हैं मैं सारा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो लिख दी हूँ बोर्ड पर, और यहाँ से पत्र आप लोग का स्टार्ट हो रहा है। देखिए ये जो पत्र है ना, ये तब Bhagat singh लिखे थे जब सुखदेव इसके पहले पत्र Bhagat singh के लिए लिख दिए थे, यानी कि सबसे पहले सुखदेव Bhagat singh को पत्र लिखे थे और Bhagat singh सुखदेव का पत्र पढ़ लिए थे और फिर आंसर के तौर पर, उत्तर के तौर पर Bhagat singh ये पत्र लिखे थे सुखदेव के लिए। वही बोल रहे हैं Bhagat singh इस पत्र के, इस चिट्ठी के शुरुआत में कि मैंने आपके पत्र को ध्यानपूर्वक पढ़ा। किसके पत्र को? तो सुखदेव के पत्र को। तो वही बोल रहे हैं Bhagat singh कि मैंने आपके पत्र को ध्यानपूर्वक पढ़ा और मैं अनुभव करता हूँ, मुझे लगता है कि बदली हुई परिस्थितियों ने हम पर अलग-अलग प्रभाव डाला है। ठीक, परिस्थितियाँ बदल चुकी हैं और इसीलिए हमारी मनोस्थितियाँ भी बदल चुकी हैं अलग-अलग। ठीक है, देखिए जब हम दोनों जेल से बाहर थे तब आप जिन बातों से घृणा करते थे वे आपके लिए अब अनिवार्य हो चुकी है, और मैं जिन बातों का समर्थन करता था वे अब मेरे लिए विशेष महत्व नहीं रखती। यहाँ पर Bhagat singh बोल रहे हैं कि मैं और आप, आप किसको बोल रहे हैं? सुखदेव को, क्योंकि सुखदेव को ही ना पत्र लिखे हैं। ठीक है, तो मैं और आप जब हम दोनों जेल से बाहर थे तो सुखदेव आप जिन बातों से घृणा करते थे, जिन बातों से नफरत किया करते थे, जिन कामों से आप नफरत किया करते थे, जो आ, जो बात आपको पसंद नहीं थी, अब वो बात आपके लिए अनिवार्य बन चुकी है, अब वो बात आपके लिए ज़रूरी बन चुकी है, अब आप वही काम करना पसंद कर रहे हैं, वही बात करना पसंद कर रहे हैं। और उसी तरह मेरे साथ भी हुआ है, मैं जब जेल से बाहर था तो जिन बातों का समर्थन करता था, जो बात मुझे करना पसंद था, जो काम करना मुझे पसंद था, जो बात का मैं पक्षपात करता था, अब वो बात मेरे लिए कोई विशेष महत्व नहीं रखती, अब वो बात मेरे लिए कोई विशेष महत्व नहीं रखती, अब मैं उन बातों को उतना इम्पोर्टेंस देता ही नहीं हूँ, अब वो काम मुझे करना पसंद ही नहीं। ठीक है, तो सोचिए बदली हुई परिस्थितियों ने हम पर कितना अलग-अलग प्रभाव डाला है कि जिन बातों से आप नफरत किया करते थे वो बात अब आपके लिए ज़रूरी बन चुकी है, और जिन बातों से मैं पहले, जिन बातों का मैं पहले पक्षपात किया करता था, अब वो मेरे लिए कोई विशेष महत्व नहीं रखती। और पता है Bhagat singh यहाँ पर ऐसा क्यों बोल रहे हैं सुखदेव को इस पत्र में? इसलिए क्योंकि जब ये दोनों जन बाहर थे, Bhagat singh और सुखदेव जेल से जब ये लोग बाहर थे, तो Bhagat singh को आत्महत्या करना पसंद था, लेकिन उस वक्त सुखदेव आत्महत्या के सख्त खिलाफ थे, आत्म आत्महत्या से सख्त नफरत किया करते थे। और उस वक्त सुखदेव जो है ना वो Bhagat singh को रोकते थे कि आत्महत्या मत करो, आत्महत्या एक घृणित अपराध है।
ठीक है, आत्महत्या नहीं करना चाहिए। तो उस वक्त जेल से जब ये लोग बाहर थे तो Bhagat singh आत्महत्या को पसंद करते थे और सुखदेव आत्महत्या से नफरत करते थे, घृणा करते थे। लेकिन जैसे ही ये लोग जेल में गए और जेल से बाहर निकले तो उस वक्त इनकी मनोस्थिति बदल गई। पर जेल में की परिस्थितियों ने इनकी मनोस्थितियों को बदल दिया, ठीक है। और जब ये लोग जेल से बाहर बाहर निकले तो Bhagat singh की मनोस्थिति बदल गई। अब जो है ना, आत्महत्या के विचार Bhagat singh के मन से हमेशा के लिए निकल गया, नष्ट हो गया, ठीक है। और उसके बाद से वही विचार, आत्महत्या करने का विचार अब सुखदेव के अंदर आ गया। अब सुखदेव को ऐसा लग रहा था कि आत्महत्या कर लेना ही आसान है, ठीक है। तो वही बोल रहे हैं Bhagat singh कि याद करो सुखदेव, एक ऐसा ज़माना था जब हम लोग जेल से बाहर थे तो मैं आत्महत्या करना पसंद करता था, आत्महत्या करने के लिए जाता था तो तुम मुझको रोका करते थे कि आत्महत्या एक घृणित अपराध है, आत्महत्या नहीं करना चाहिए। अब वही काम तुम कर रहे हो। सोचो, परिस्थितियों ने हमारी मनोस्थितियों पर कितना दबाव डाला है। अब तुम आत्महत्या करने के लिए तत्पर हो, तुम्हें आत्महत्या करना आसान लग रहा है। अब मैं तुमको रोक रहा हूँ कि आत्महत्या नहीं करनी चाहिए, आत्महत्या एक घृणित अपराध है, ठीक है। और उसके बाद से आगे बोले हैं Bhagat singh इस पत्र के कि सुखदेव, आप अपने पत्र में, आपने जो मुझे पत्र लिखा था उस पत्र में आपने कहा है कि केवल कष्ट सहने से देश की सेवा किस प्रकार की जा सकती है। मतलब आप जैसे व्यक्तियों के मुंह से इस तरह की बातें, मुझे तो बहुत ज़्यादा आश्चर्य हुआ। आप इस तरह की बातें कर रहे हैं, क्या आपको याद नहीं कि हम लोग नौजवान भारत सभा में मिलकर क्या फैसला किए थे? केवल कष्ट सहना और बलिदान करना ही हमारा कर्तव्य होगा। तो फिर आप ऐसे बातें क्यों कर रहे हैं? माना कि आपने बहुत ज़्यादा कष्ट सहा है, हमने माना कि आप बहुत ज़्यादा देश की सेवा किए हैं, लेकिन ये आत्महत्या करने का उचित समय नहीं है। आपको आत्महत्या नहीं करनी चाहिए। ये समय है जनता का नेतृत्व करने की, ठीक है। आपको जनता का नेतृत्व करना चाहिए। इंसान किसी भी काम को उचित मानकर करता है। आपको याद होगा जब हम लोग लेजिस्लेटिव असेंबली में बम फेंकने का काम किए थे तो उस वक्त हम लोग बम फेंकने का तो काम कर दिए, लेकिन काम करने के पश्चात फल भोगने की बारी आती है, यानी कि दंड भोगने की बारी आती है। तो आपका क्या विचार है कि हम लोगों को दंड से बचने के लिए गिड़गिड़ाना चाहिए, हमको माफ़ी मांगनी चाहिए थी? अगर हम लोग ऐसा करते तो जनता पर इसका उल्टा प्रभाव पड़ता। हम लोग जो भी किए वो सही हुआ, हम अपने कर्तव्य में सफल हुए हैं, ठीक है। और फिर आगे बोल रहे हैं कि मैं आपको गंभीरता से, मैं आपको पूरी गंभीरता से बताता हूँ कि हमें यह विश्वास था कि हम बहुत कम समय के भीतर ही मर जाएंगे। Bhagat singh बोल रहे हैं कि मैं आपको गंभीरता से बताता हूँ सुखदेव कि हमें यह विश्वास था कि हम बहुत कम समय के भीतर ही मर जाएंगे, और यहाँ तक कि मैं तो मरने के लिए तैयार था, लेकिन क्या आप इसको आत्महत्या कहेंगे? नहीं, श्रेष्ठ और उत्कृष्ट आदर्श के लिए जीवन दे देना कदापि आत्महत्या नहीं कहलाएगी। अपने कदम को नहीं रुकना है। हमारे मित्र श्री यतीन्द्र दास की मृत्यु स्पृहणीय है, यादगार है, ठीक है। और उसके बाद से आगे बोल रहे हैं Bhagat singh, इसके अतिरिक्त हम में से जिन लोगों को विश्वास है, वो बोल रहे हैं Bhagat singh अपने पूरे टीम को कि इसके अतिरिक्त हम में से जिन लोगों को विश्वास है कि उनको मृत्यु दंड दिया जाएगा, उनको धैर्यपूर्वक उस दिन की प्रतीक्षा करनी चाहिए जब ये सज़ा सुनाई जाएगी और तत्पश्चात उन्हें फांसी दी जाएगी। मतलब बोल रहे हैं कि हम में से जिन लोगों को विश्वास है कि उनको मृत्यु दंड दे दिया जाएगा, ठीक, उनको मार दिया जाएगा, उनको धैर्यपूर्वक उस दिन का इंतज़ार, उन, उन दिन, उस दिन की प्रतीक्षा करनी चाहिए। मतलब जिन लोगों को लगता है कि उनको मृत्यु दंड दिया जाएगा, उनको धैर्यपूर्वक उस दिन की प्रतीक्षा करनी चाहिए, इंतज़ार करनी चाहिए जब यह सज़ा सुनाई जाएगी और तत्पश्चात उनको फांसी दी जाएगी। ये भी मृत्यु कितनी सुंदर मृत्यु होगी अपने देश के लिए, ठीक। लोग हमें याद रखेंगे, लेकिन सिर्फ मतलब कुछ दुखों से बचने के लिए अपने जीवन को समाप्त कर देना, ये तो कायरता कहलाएगी, आत्महत्या कहलाएगी। हम लोग डर कर पीछे नहीं हट सकते, मतलब दंड से बचने के लिए हम आत्महत्या नहीं कर सकते। जब हम लोग को लगता है कि हम लोग को मृत्यु दंड दे दी जाएगी तो हमें मतलब धैर्यपूर्वक उस दिन का इंतज़ार करना चाहिए जिस दिन हमें फांसी की सज़ा दी जाएगी। हमें उस दिन का इंतज़ार करना चाहिए। और जब हम लोग उस दिन, हम लोग की मृत्यु उस दिन होगी तो वो भी मृत्यु कितनी सुंदर होगी, लोग हमें याद रखेंगे, हम लोग मर कभी मर के भी अमर रहेंगे, ठीक। तो वही बोल रहे हैं Bhagat singh. आगे देखिए क्या लिखे हैं, रूसी साहित्य रूसी साहित्य के प्रत्येक स्थान पर जो वास्तविकता मिलती है वह हमारे साहित्य में कदापि नहीं। कि रूस के साहित्य में जो वास्तविकता, जो रियलिटी मिलती है, वहाँ के लोगों ने जो लड़ाइयाँ लड़ी हैं वो हमारे साहित्य में कदापि नहीं दिखाई देता है। हमारे हमारे जैसे व्यक्तियों को जो प्रत्येक दृष्टि से क्रांतिकारी का क्रांतिकारी होने का गर्व करते हैं। और Bhagat singh बोल रहे हैं कि हमारे जैसे व्यक्तियों को जो प्रत्येक दृष्टि से क्रांतिकारी होने का गर्व करते हैं, उनको हर प्रकार से विपत्तियों, चिंताओं, दुख और कष्टों कष्ट सहने सहन करने के लिए तत्पर रहना चाहिए, तैयार रहना चाहिए, ठीक। हमेशा कष्ट सहने के लिए वो तत्पर रहें, ठीक है। और फिर आगे बोल रहे हैं, मैं आपको बताता हूँ कि केवल जेलों में ही व्यक्ति सामाजिक विषय का अध्ययन करने का अवसर पाता है, यानी कि केवल जेल ही एक ऐसा जगह है जहाँ पर व्यक्ति सामाजिक विषय का स्टडी कर सकता है, अध्ययन कर सकता है। कोई काम नहीं रहता, आराम से बैठकर जेल में अध्ययन करो, स्टडी करो। और मैं भी कुछ सामाजिक विषय पर अध्ययन किया हूँ, स्टडी किया हूँ जब मैं जेल में था, ठीक है। और उसके बाद से बोल रहे हैं कि केवल ये कह देना कि इस काम को कोई दूसरा इंसान कर लेगा, ये आपके मुंह से बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। अगर आप ये कहेंगे ना तो ये आप पे शोभा देगी ही नहीं कि ये काम कोई दूसरा इंसान कर लेगा, ठीक है। आगे देखिए, जितने आंदोलन अब तक आरंभ हुए हैं उन सबसे पृथक रहने के लिए आपने जो तर्क दिए हैं मैं उन्हें समझने में असमर्थ हूँ। यहाँ पर बोल रहे हैं Bhagat singh सुखदेव को कि जितने आंदोलन अब तक आरंभ हुए हैं, जितने आंदोलन की शुरुआत हुई है, उन सब आंदोलन से अलग रहने के लिए आपने जो तर्क दिए हैं उन्हें समझने में मैं असमर्थ हूँ। मैं समझ नहीं पाया कि आप ये क्या कर रहे हैं। और हमारे कुछ ऐसे मित्र हैं जो या तो मूर्ख हैं या तो नासमझ हैं, मतलब वो आपके इस राय को, इस तर्क को अनोखा और अद्भुत मान रहे हैं।
ठीक है, कि आंदोलन से पृथक रहना चाहिए, अलग रहो, ठीक है। और उसके बाद से देखिए आगे लिखा है, वास्तव में यदि आप यह अनुभव करते हैं कि बंदीगृह का जीवन अपमानपूर्ण है तो आप उसको, उसके विरुद्ध आंदोलन करके सुधारने का प्रयास क्यों नहीं करते हैं। यहाँ पर Bhagat singh सुखदेव को बोल रहे हैं कि अगर आपको ऐसा लगता है कि बंदीगृह का जीवन, जेल में जो रहने वाला जीवन है वो अपमानपूर्ण है, तो आप उसके विरुद्ध आंदोलन करके उसे सुधारने का प्रयास क्यों नहीं करते। तो सुखदेव आप कहेंगे कि ये संघर्ष सफल नहीं हो सकता, तो ये तो वही बात हो गई, आड़े में आकर जो निर्बल व्यक्ति होता है वो बचने का प्रयास करता है, वही काम आप भी कर रहे हैं आड़े में आकर। मैं तो ये बातें उन लोगों से सुनते आ रहा हूँ जो लोग मतलब क्रांतिकारी में सम्मिलित होने से बचने के लिए बातें करते हैं, और आज मतलब आप भी उसी तरह की बातें करेंगे कि मतलब आंदोलन सफल नहीं हो सकता, अगर इसके विरुद्ध मतलब सुधारने के लिए आंदोलन किया जाए तो आंदोलन सफल नहीं हो सकता, मतलब इसी तरह की बातें मैं आपके मुख से सुनूंगा। और फिर आगे देखिए क्या बोल रहे हैं, आगे मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ, लिखी नहीं हूँ। आगे बोल रहे हैं, आप बोल रहे हैं अपने पत्र में सुखदेव, आप जो पत्र लिखे हैं मेरे लिए उसमें आगे कह रहे हैं कि 14 साल बंदीगृह जीवन बिताने के बाद, यानी कि 14 साल जेल में ज़िंदगी बिताने के बाद ज़रूरी नहीं है कि इंसान की मानसिकता, इंसान की मनोस्थिति वैसे ही रहे जैसे 14 साल पहले थी। तो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ सुखदेव, जेल की परिस्थिति तो आपके लिए प्रतिकूल थी, अनुकूल नहीं थी, तो क्या जेल के बाहर की परिस्थिति अनुकूल थी? क्या जेल के बाहर की परिस्थिति अच्छी थी हम लोगों के लिए? नहीं। आप जेल के अंदर रहिए फिर जेल के बाहर रहिए, बात तो एक ही है ना। मैं तो यही कहूँगा सुखदेव कि जो साम्यवाद का जन्मदाता है, जिसको जन्मदाता किसको कहा जाता है? मार्क्स को। साम्यवाद का जन्मदाता मार्क्स कहा जाता है, ठीक है। तो जो साम्यवाद का जन्मदाता मार्क्स है वो असल में साम्यवाद को जन्म देने वाला नहीं है। असल में देखा जाए तो औद्योगिक क्रांति जो है ना, औद्योगिक क्रांति ही ऐसे विचार वाले व्यक्तियों को उत्पन्न किया था, जिसमें से एक था मार्क्स, कार्ल मार्क्स, ठीक है। हाँ, भले ही कार्ल मार्क्स इसको लंबे समय तक चलाया, लेकिन हाँ, अगर देखा जाए तो असली जन साम्यवाद का जो जन्मदाता है वो औद्योगिक क्रांति है। इसलिए मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ सुखदेव कि हम लोग जो कठिन काम अपने हाथ में ले लिए हैं इसको जारी रखना चाहिए, इसे हम लोगों को आगे बढ़ाना चाहिए। कुछ विपत्तियाँ, कुछ समस्याएं आ जाने की वजह से हमारा कदम नहीं रुकना चाहिए, हमारा कदम आगे बढ़ते रहना चाहिए, हमें रुकना नहीं चाहिए, ठीक है। केवल कुछ विपत्तियाँ और कुछ समस्याओं से बचने के लिए आत्महत्या कर लेने से जनता का मार्गदर्शन नहीं होगा, ठीक है। और उसके बाद से आगे ढेर सारी बातें बताए हैं, मैं बोर्ड मिटाती हूँ और आगे लिख कर आप लोगों को समझाती हूँ, ठीक। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, फटाफट ले लीजिए स्क्रीनशॉट। अब चलिए हम लोग आगे समझते हैं। थोड़ा ये लंबा चैप्टर था और इतना लंबा पत्र सोचिए Bhagat singh लिख दिए थे, ठीक है। तो बस अब इतना ही बचा हुआ है। आगे बोल रहे हैं Bhagat singh कि जब हम लोग काम करते थे तो कई सारी कठिनाइयों का सामना हम लोग को करना पड़ता था, ढेर सारी कठिनाइयाँ, कठिनाइयों का निशाना हम लोग को बनाया जाता था। और उस वक्त वो लोग जो अपने आप को महान क्रांतिकारी कहते थे और समझते थे, वो लोग भी हमको छोड़कर चले गए।
तो क्या सुखदेव, ऐसे कई क्रांतिकारी कार्यकर्ता के उदाहरण हमारे सामने नहीं है जो जेलों से दंड भोग कर वापस लौटे और फिर भी अभी भी वो काम कर रहे हैं? अगर यदि बाकुनिन ने आपके समान सोच विचार किया होता तो प्रारंभ में ही आत्महत्या कर लेता। अगर बाकुनिन जो है आपके जैसा सोच विचार रखा रहता तो वो शुरुआत में ही आत्महत्या कर लेता। और सोचिए ना, ऐसे कई क्रांतिकारी हैं जो कि रूसी राज्य में उत्तरदायी पदों पर विराजमान हैं, मतलब उनको एक उत्तरदायी पद मिल गया है, लेकिन उन्होंने अपनी ज़िंदगी के अधिकतर भाग दंड भोगते हुए जेल में बिताए हैं, लेकिन फिर भी वो संघर्ष करने से पीछे नहीं हटे, वो लोग संघर्ष किए और देखिए आज रूसी राज्य में वो उत्तरदायी पदों पर विराजमान है, उनको एक पद मिल गया। मनुष्य को अपने विश्वासों पर दृढ़तापूर्वक अडिग रहने का प्रयत्न करना चाहिए, प्रयास करना चाहिए। और कोई नहीं कह सकता कि आने वाले भविष्य, आने वाले फ्यूचर में कौन सी घटना घटने वाली है। और एक बात याद दिला दूँ मैं आपको, शायद आपको याद भी होगा, जब हमारे बम फैक्ट्री में जहरीला और प्रभावकारी विष यानी कि जहर रखने की चर्चा चल रही थी कि परिस्थिति आएगी तो विष पी लिया जाएगा, तो आप उसके सख्त खिलाफ थे सुखदेव, आपने सख्त मनाही की थी और उसके बाद से उस वक्त आप आत्महत्या के खिलाफ थे, ठीक है। और एक बात जिस पर मैं आप लोग आपका ध्यान केंद्रित करता हूँ वो ये कि हम लोग ईश्वर, पुनर्जन्म, नर्क, स्वर्ग अर्थात भगवान द्वारा किए जाने वाले जीवन के हिसाब आदि में कोई विश्वास नहीं रखते। यहाँ पर मैं आपको ध्यान केंद्रित करना चाहता हूँ, मैं आपको फिर से याद दिलाना चाहता हूँ कि हम लोग ईश्वर यानी कि भगवान खुदा या फिर पुनर्जन्म, नरक, स्वर्ग या फिर भगवान द्वारा किया जाने वाला कोई भी जीवन के हिसाब में विश्वास नहीं रखते हैं। और एक दिन की बात है जब हमको पहचाने जाने के लिए दिल्ली से कोई व्यक्ति लाया गया था, ठीक है, तो गुप्त गुप्तचर के कुछ अधिकारियों ने मेरे मेरे पिताजी की उपस्थिति में मुझसे बातें की थी और उनका कहना था, उनका तर्क था कि मृत्यु तो आत्महत्या के समान हो गई। तब मैंने उनसे कहा कि मेरे जैसा सोच और विचार रखने वाला व्यक्ति व्यर्थ में मरना कदापि सहन नहीं कर सकता है, ठीक है। मेरे जैसा भला मनुष्य के हृदय में आत्महत्या करना तो दूर, आत्महत्या करने का विचार भी नहीं आ सकता है, ठीक है। आगे मैं क्या सोचता हूँ, अगर आप मुझे अनुमति दे तो मैं अपने बारे में ज़रा बताऊँ। कौन बोल रहे हैं? Bhagat singh कि सुखदेव अगर आप अनुमति देते हैं तो ज़रा मैं अपने बारे में भी बता दूँ आपको कि मैं क्या सोचता हूँ। देखिए, मुझे अपने लिए मृत्युदंड सुनाए जाने का अटल विश्वास है। Bhagat singh बोल रहे हैं कि मैं अपना विचार आपको बता देता हूँ कि मुझे अपने लिए मृत्युदंड सुनाए जाने का अटल विश्वास है, मतलब मुझे पूरा विश्वास है कि मुझे मृत्युदंड मिलेगा, ठीक है, मुझको दंड में मार दिया जाएगा।
कहीं से भी क्षमा की या फिर नम्र व्यवहार की कोई भी आशा नहीं है। मुझे पूरा विश्वास है कि मुझे मृत्युदंड सुना ही दिया जाएगा और इसीलिए मेरी अभिलाषा है कि जब ये आंदोलन चरम सीमा तक पहुंचे ना, तब मुझको फांसी दे दी जाए, क्योंकि जब देश के भाग्य का निर्णय हो रहा हो तो व्यक्ति के भाग्य को पूर्णतः भुला देना चाहिए, देश को आगे रखना चाहिए। और मैं चाहता हूँ कि जब मेरी मुझको फांसी दी जाए दे दी जाए तो मेरी फांसी का चिन्ह हमारे देश के सभी देशवासियों, सब हमारे देश के जितने भी लोग हैं उनके हृदय में अंकित हो जाए, यानी कि हमारी ये जो फांसी है लोगों को याद रहे, हम मर के भी अमर रहे। मैं चाहता हूँ कि जब मुझको फांसी दी जाए तो लोगों के हृदय में ये हमारी फांसी का चिन्ह अंकित हो जाए, ठीक, छप जाए। और बस इतना ही, इससे ज़्यादा मैं आपसे और कुछ नहीं कहना चाहता हूँ, ठीक। और यहीं पर जो है ना पत्र कंप्लीट हो जाता है। तो आप क्या पढ़ लिए, दो चीज़ें पढ़ लिए, एक लेख पढ़ लिए जो कि Bhagat singh के द्वारा लिखा गया था विद्यार्थियों के लिए, और एक पत्र भी पढ़ लिए जो कि Bhagat singh लिखे थे सुखदेव के लिए, ठीक है। पत्र में क्या क्या बातें किए सारा चीज़ मैं आप लोग को बता दी, ठीक। तो यहाँ पर जो है ना आप लोग का चैप्टर हो गया कंप्लीट, लेकिन अभी पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हुआ है। अभी लेखक यानी कि जो Bhagat singh है, Bhagat singh ke bare me जानना बाकी है कि इनका जन्म कहाँ हुआ, इनकी मृत्यु कहाँ हुई, ये सारा चीज़, ठीक। तो चलिए अब हम लोग समझते हैं Bhagat singh ke bare me, ठीक। तो चलिए, हाँ, तो यहाँ से आप लोग का स्टार्ट हो रहा है Bhagat singh ke bare me सारा डिटेल्स। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, आप लोगों के बुक में इतनी सारी जानकारियाँ जो है ना दे दी गई हैं, जिसे जानना आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। और यहाँ पर है Bhagat singh का इमेज, फ़ोटो आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग फटाफट समझते हैं। Bhagat singh का जन्म 28 सितंबर 1907 ईस्वी को हुआ था। कहाँ पर? तो बंगा चक नंबर 105, जो कि अभी वर्तमान पाकिस्तान के लायलपुर के गुगैरा ब्रांच में है, याद रखिएगा। Bhagat singh का जन्म कहाँ हुआ था? तो बंगा चक नंबर 105। कब? तो 28 सितंबर 1907 ईस्वी को। अगर बात कर ले इनकी शहादत की तो 23 मार्च 1931 ईस्वी को ये शहीद हो गए शाम सात बज के तैंतीस मिनट पर, लाहौर षड्यंत्र केस में। याद रखिएगा, लाहौर षड्यंत्र केस में इनको फांसी दे दी गई सात बज के तैंतीस मिनट पर, ठीक। आगे बढ़े, आगे है पैतृक गांव। Bhagat singh का जो पैतृक गांव था, याद रखिएगा, खटकड़ कला, पंजाब, पंजाब के खटकड़ कला जो है ना इनका पैतृक गांव है। और माता पिता की बात कर लें तो Bhagat singh के माँ का नाम था विधावती और इनके पिताजी का नाम था सरदार किशन सिंह, ठीक। और इनका जो पूरा परिवार था, संपूर्ण परिवार, वो स्वाधीनता सेनानी थे, ठीक। और इनके पिता और चाचा अजीत सिंह लाला लाजपत राय के सहयोगी थे। याद रखिएगा, Bhagat singh के पिता सरदार किशन सिंह और Bhagat singh के चाचा अजीत अजीत सिंह, याद रखिएगा, Bhagat singh के चाचा का क्या नाम था? अजीत सिंह। तो इनके पिता और चाचा लाला लाजपत राय के सहयोगी थे, ठीक है। और बाद में विदेश विदेशों में जाकर ये मुक्ति संग्राम का संचालन करने लगे।
छोटे चाचा सरदार स्वर्ण सिंह भी जेल गए और जेल की यातनाओं के कारण 1910 में उनका निधन हुआ। और भारत Bhagat singh की शहादत के बाद उनके भाई कुलबीर सिंह और कुलतार सिंह को देवली कैंप में, देवली कैंप जेल में रखा गया था, जहां वे 1946 तक रहे। पिता अनेक बार जेल गए थे, यानी कि Bhagat singh के पिता तो बार बार जेल जाते थे। और उसके बाद से Bhagat singh के शहादत के बाद जब Bhagat singh शहीद हो गए तो उनके भाई जो हैं कुलबीर सिंह और कुलतार सिंह, उनको भी देवली कैंप जेल में रखा गया था 1946 तक। ठीक है, आगे बढ़िए, शिक्षा की बात कर लें तो Bhagat singh की शिक्षा पहले चार साल की प्राइमरी शिक्षा अपने गांव बंगा में लिए थे। चार साल तक पढ़ाई किए थे अपने गांव बंगा में और फिर लाहौर के डीएवी स्कूल से वर्ग नौ तक पढ़ाई की। डीएवी स्कूल से वो क्लास नाइन तक पढ़ाई किए और उसके बाद से बाद में नेशनल कॉलेज लाहौर से एफए किया। नेशनल कॉलेज लाहौर से वो एफए कर लिए और बीए के दौरान पढ़ाई छोड़ दी और क्रांतिकारी दल में शामिल हो गए। जब बीए में एडमिशन लिए थे तभी वो पढ़ाई छोड़ दिए और क्रांतिकारी दल में शामिल हो गए और अपने अंदर क्रांतिकारी विचार ला लिए। ठीक, और आगे बढ़े प्रभाव की तो बचपन में करतार सिंह सराभा और 1914 के गदर पार्टी के आंदोलन के प्रति तीव्र आकर्षण था Bhagat singh का, और सराभा की निर्भीक कुर्बानी का मन पर स्थायी और गहरा असर पड़ा। 16 नवंबर 1915 को सराभा की फांसी के समय Bhagat singh की उम्र आठ वर्ष था। याद रखिएगा, 16 नवंबर 1915 ईस्वी को सराभा की फांसी के समय Bhagat singh की उम्र कितना था? आठ वर्ष। और वे सराभा का चित्र अपनी जेब में ही रखते थे। और आगे बात करें गतिविधि की तो देखिए यहाँ पर जो है ना Bhagat singh 12 वर्ष की उम्र में जालियांवाला बाग की मिट्टी लेकर क्रांतिकारी गतिविधियों की शुरुआत कर दी है। यानी कि क्रांतिकारी गति गतिविधियों की शुरुआत Bhagat singh कब से किए थे? जब वो 12 साल की उम्र में थे, यानी कि जब वो 12 साल के थे तभी वो क्रांतिकारी गतिविधियों की शुरुआत कर दिए। और 1922 में चौरी चौरा हत्याकांड के बाद 15 वर्ष की उम्र में कांग्रेस और महात्मा गांधी से मोहभंग हो गए और 1923 में पढ़ाई और घर छोड़कर कानपुर, एक मिनट, कानमु कानपुर गणेश शंकर विद्यार्थी के पत्र प्रताप में सेवाएं देने लगे। ठीक है, और 1926 में अपने नेतृत्व में पंजाब में नौजवान भारत सभा का गठन किया। याद रखिएगा Bhagat singh ने कब नौजवान भारत सभा का गठन किया था? तो 1926 में, जिसकी शाखाएं विभिन्न शहरों में स्थापित की गई थी। नौजवान भारत सभा की शाखाएं अलग अलग शहरों में स्थापित की गई थी। और आगे देखिए 1928 से 31 तक चंद्रशेखर आज़ाद के साथ मिलकर हिंदुस्तान समाजवादी प्रजातांत्रिक संघ प्रजातांत्रिक संघ का गठन किया था। 1928 से 31 तक चंद्रशेखर आज़ाद के साथ मिलकर वो कौन सी संघ का गठन किए थे? एक मिनट रुक जाइए। हाँ, हिंदुस्तान समाजवादी प्रजातांत्रिक संघ, याद रखिएगा, ये भी ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है या फिर ये भी पूछ सकता है। ठीक, नौजवान भारत सभा का गठन कब हुआ था? 1926 में, या फिर ये भी पूछ सकता है कि Bhagat singh किसके साथ मिलकर या फिर चंद्रशेखर आज़ाद के साथ मिलकर कौन से संघ का गठन किए थे? तो हिंदुस्तान समाजवादी प्रजातांत्रिक संघ, ठीक है। और क्रांतिकारी आंदोलन सघन रूप से छोड़ दिया। और 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को बटुकेश्वर दास और बटुकेश्वर दत्त और राजगुरु के साथ केंद्रीय असेंबली में बम फेंका और गिरफ्तार हो गए। 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को ये बटुकेश्वर दास के साथ और राजगुरु के साथ मिलकर ये केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने का कार्य किए और उसी वक्त इनको गिरफ्तार कर लिया गया। और आगे बढ़िए, पहली गिरफ्तारी अक्टूबर 1926 में दशहरा मेले में हुए बम विस्फोट के कारण मई उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में हुई थी। याद रखिएगा, Bhagat singh की पहली गिरफ्तारी, वो पहली बार कब गिरफ्तार हुए थे? मई उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में। और कौन से, किस कारण से? तो अक्टूबर 1926 में दशहरा मेले में हुए बम विस्फोट के कारण उनको मई उन्नीस सौ सतासी में गिरफ्तार कर लिया गया था। ये इनकी पहली गिरफ्तारी थी। अब कृतियाँ की बात कर ले कि ये क्या-क्या लिखे थे, तो पंजाब की भाषा तथा लिपि की समस्या हिंदी में उन्नीस सौ, मतलब ये Bhagat singh जो है ना, ज़्यादातर ये लेख लिखते थे, टिप्पणियाँ लिखते थे, नहीं तो पत्र लिखते थे, ठीक है। तो देखिए, पंजाब की भाषा तथा लिपि की समस्या ये हिंदी में 1924 में, और विश्व प्रेम कलकत्ता के मतवाला में ये 1924 में प्रकाशित हिंदी लेख है। ये हिंदी लेख है कौन, एक मिनट रुकिए बता रहे हैं। विश्व प्रेम ये जो है ना, ये हिंदी लेख है Bhagat singh का लिखा हुआ, जो कि 1924 ईस्वी में प्रकाशित हुआ। और ये भी पंजाब की भाषा तथा लिपि की समस्या, ये भी हिंदी में ही Bhagat singh लिखे थे, जो कि 1924 ईस्वी में ये भी प्रकाशित हुआ। युवक मतवाला में 1924 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। ये जो युवक है ये भी क्या है, एक लेख है जो कि 1924 ईस्वी में ही मतवाला में प्रकाशित हुआ। और मैं नास्तिक क्यों हूँ उन्नीस सौ तैंतीस से उन्नीस सौ तैंतीस नहीं तो इकतीस में प्रकाशित हुआ। अछुआ समस अछूत समस्या, विद्यार्थी और राजनीति, ये तो आप लोग अभी पढ़ें, मतलब अभी विद्यार्थी और राजनीति जो निबंध है वो तो मैं आप लोग को अभी पढ़ाई ना। और उसके बाद से सत्याग्रह और हड़तालें, बम का दर्शन, भारतीय क्रांति का आदर्श आदि, ये ढेर सारी लेख और पढ़ने और उसके साथ साथ पत्र भी लिखा करते थे। तो ये तो यहाँ तक हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, देखिए आगे क्या लिखा गया है कि सचिंद्र नाथ सान्याल की पुस्तक बंदी जीवन और डॉन ब्रीन की आत्मकथा का ये अनुवाद किए थे, ट्रांसलेट किए थे, ठीक है। और उसके बाद से ये एक जेल डायरी भी लिखे थे, याद रखिएगा, ठीक है। और उसके बाद से यहाँ पर है, थोड़ा ये कट गया है, लेकिन यहाँ पर मैं आप लोग को बता दूँ ये लिखा क्या था। यहाँ पर यहाँ पर ये बात बताई गई है ना कि Bhagat singh की चार पुस्तकें, ऐसा माना जाता है कि चार पुस्तकें जो कि Bhagat singh द्वारा लिखी गई है वो अप्राप्य है, यानी कि उसको मतलब वो नहीं मिलता है अभी कहीं पर भी आप लोग को देखने को नहीं मिलता है। वो चार किताबों का नाम याद रखिएगा, हो सकता है ये क्वेश्चन में पूछ दे। समाजवाद का आदर्श, ऐसा माना जाता है कि ये चारों किताब जो है ना वो Bhagat singh का ही लिखा हुआ है, समाजवाद का आदर्श, ठीक। ये हो गया आप लोग का पहला किताब का नाम। और उसके बाद से दूसरा किताब का नाम है आत्मकथा, ठीक है। दूसरा किताब का नाम है क्या? आत्मकथा। तीसरा किताब का क्या नाम है? तीसरा किताब का नाम है भारत में क्रांतिकारी आंदोलन का इतिहास। और चौथी किताब का नाम है मौत के दरवाजे पर, ठीक। तो ये चारों किताब जो है ना, ऐसा माना जाता है कि Bhagat singh के द्वारा ही लिखा गया है। तो यहाँ पर होता है आप लोगों का चैप्टर नंबर 6 जो है ek lekh aur ek patr पूरे तरीके से कंप्लीट। चैप्टर भी पढ़ लिए और लेखक यानी कि Bhagat singh ke bare me भी सारा चीज़ मैं आप लोग को समझाती। तो यहाँ पर आप लोग का फाइनली आप लोग का चैप्टर नंबर 6 कंप्लीट होता है। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो। और उसके बाद से वीडियो को चारों तरफ शेयर कर देना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। और उसके बाद से अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो मेरे वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन आप लोगों को दिख रहा होगा, उसको सब्सक्राइब जरूर कर ले। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटे को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।